sankshipt yog vasishth के निर्वाण प्रकरण उत्तरार्ध में एक सौ अस्सीवां सर्ग, श्री राम का कुंद दंत नामक ब्राह्मण के आगमन का प्रसंग उपस्थित करना और वशिष्ठ के पूछने पर कुंद दंत का अपने संशय की निवृत्ति तथा तत्व ज्ञान की प्राप्ति को स्वीकार करते हुए अपना अनुभव बताना। श्री रामचंद्र जी ने कहा, भगवान मेरे मन में एक संदेह है, आप उसका निवारण कीजिए। एक दिन की बात है, मैं विद्या मंदिर के भीतर विद्वानों की सभा में बैठा था। उसी समय विधेय जनपद से वहां एक श्रेष्ठ तपस्वी श्री संपन्न विद्वान ब्राह्मण आया। आकर के उसने उस ब्राह्मण सभा को प्रणाम किया। फिर जब वह एक आसन पर बैठा तब मैंने भी उठ करके उन्हें प्रणाम किया और पूछा, ब्राह्मण आप लंबा रास्ता तय करके आए हैं, इसलिए थक गए होंगे। किसी विशेष उद्देश्य की सिद्धि के लिए यत्नशील से दिखाई देते हैं, बताइए आज कहाँ से आपका शुभ आगमन हुआ है? ब्राह्मण ने कहा, महाभाग आपका कहना ठीक है, मैं अपने उद्देश्य की सिद्धि के लिए विशेष प्रयत्नशील हूँ। यहाँ जिस प्रयोजन से आया हूँ उसे भी सुन लीजिए। मैं विदेह देश का ब्राह्मण हूँ और विद्या अध्ययन कर चुका हूँ। मेरे दांत कुंद की फूल की भांति उज्जवल हैं, इसलिए मुझे लोग कुंद दंत कहते हैं। एक दिन मेरे मन में संसार से वैराग्य हो गया और मैं ब्रह्मजनित क्लेश की शांति के लिए देवताओं, ब्राह्मणों तथा मुनीश्वरों के स्थानों में भ्रमण करने लगा। तब श्री पर्वत पर एक तपस्वी से भेंट होने पर वे मुझे गौरी आश्रम में स्थित वृद्ध तपस्वी के पास ले गए। वृद्ध तपस्वी ने श्री पर्वतवासी तपस्वी की, उसके सात भाइयों की, उन सब के तप की, वरदान और शाप की एवं घर के अंदर ही उन सातों के सप्तद्वीप अधिपति होकर के अंत में प्रलय काल में विलीन होने की बातें बताई। तदनंतर उन आठवें अपने मित्र तपस्वी की मृत्यु से दुखी हुआ। मैं उस कदम वृक्ष के नीचे रहने वाले तपस्वी के पास गया। वे तीन मास प्रतीक्षा करने के बाद समाधि से विरत हुए। तब मैंने नम्रतापूर्वक उनके सामने अपना प्रश्न उपस्थित किया। इस पर वे इस प्रकार बोले, कदम वृक्ष के नीचे रहने वाले तपस्वी ने कहा, निष्पाप ब्राह्मण, मैं समाधि से विरत होकर के एक क्षण भी नहीं रह सकता। अतः शीघ्र ही बड़ी उतावली के साथ मैं फिर समाधि में ही प्रवेश करूंगा। इस समय मेरा वास्तविक उपदेश भी अभ्यास के बिना तुम्हें नहीं लगेगा, इसलिए दूसरी युक्ति सुनो और वैसा ही करो। अयोध्या नाम से प्रसिद्ध जो पुरी है, वहां दशरथ नामक राजा राज्य करते हैं। उनके पुत्र श्री राम नाम से विख्यात हैं। तुम उन्हीं के पास चले जाओ। उनके कुल गुरु मुनिवर वशिष्ठ सभा में मोक्ष के उपाय की दिव्य कथा कहेंगे।
ब्राह्मण, चिरकाल तक उस कथा को सुन करके तुम भी मेरे ही भांति पवन परम पद में विश्राम प्राप्त करोगे। ऐसा कह करके वे तापस मुनि समाधि रूपी अमृत के महासागर में निमग्न होंगे और मैं इस देश में आपके पास आया हूँ। श्री रामचंद्र जी कहते हैं, गुरुदेव, वही ये कुंद दंत नामक ब्राह्मण है, जिसने मेरे पास बैठ करके यहाँ मोक्ष का उपाय नामक इस संपूर्ण संहिता को सुना है। आप इससे पूछिए, इसका संशय निवृत्त हुआ या नहीं? तो श्री वाल्मीकि जी कहते हैं, भरद्वाज, श्री रघुनाथ जी के ऐसा कहने पर वक्ताओं में श्रेष्ठ मुनिवर वशिष्ठ ने कुंद दंत की ओर देख करके पूछा, निष्पाप विप्र पर कुंद दंत, कहो, क्या तुमने मेरे इस उत्तम मोक्षदायक उपदेश को सुन करके ज्ञेय तत्व को जाना? कुंद दंत बोला, भगवान, समस्त संशयों का विनाश करने वाला मेरा चित्त ही इस समय मेरी विजय का सूचक है। मेरे सारे संदेहों की निवृत्ति हो गई और मैंने अवश्य जानने के योग्य अखंड ब्रह्म तत्व को जान लिया। विशुद्ध ज्ञेय तत्व का मुझे ज्ञान हो गया। मैंने क्षय रहित द्रष्टव्य वस्तु का दर्शन कर लिया और पाने योग्य सब कुछ मैं पा गया। इस समय ब्रह्म रूप परम पद में विश्राम कर रहा हूँ। मैंने आपके मुख से सुनकर के चिन्ह में परमात्म तत्व का ज्ञान प्राप्त कर लिया। ये जो कुछ दिखाई देता है सब परमार्थ सच्चिदानंद रूपी मेघ है, जो चिन्ह में आकाश में अपने से अभिन्न जगत के दूसरों में छाया है, जगत के रूप में छाया हुआ है। सर्वात्मक होने के कारण सर्वरूपी सर्वव्यापी परमात्मा का सर्वत्र सदा सबके द्वारा और सब कुछ होना पूर्ण रूप से संभव है। सरसों के एक दाने के छिद्र के भीतर असंख्य ब्रह्मांडों का किसी प्रकार होना संभव है और किस प्रकार उसका होना कदापि संभव नहीं है। ये सब मैंने पूर्ण रूप से समझ लिया। जो जो वस्तु जब जिस रूप में यहाँ भासित होती है और संपूर्ण प्राणियों के अनुभव में आती है, वह वह उस समय उस रूप में केवल सर्व घन परमात्मा ही है। इस तरह विचार करने से सिद्ध हो जाता है कि सब कुछ आदि अंश रहित एक नित्य विज्ञान आनंद घन पर ब्रह्म परमात्मा ही है। सर्ग 180 से 185 समाप्त हुआ। 186 सर्ग में सब कुछ ब्रह्म है, जगत वस्तुता असत है, वह ब्रह्म का संकल्प होने से उससे भिन्न नहीं है।
जीवात्मा को ज्ञान के कारण ही जगत की प्रतीति होती है, इसका प्रतिपादन। श्री वाल्मीकि जी कहते हैं, भरद्वाज कुंद दंत के इस प्रकार कहने पर प्रशंसनीय महात्मा भगवान वशिष्ठ मुनि ने ये परमार्थोचित वचन कहा। श्री वशिष्ठ जी बोले, हर्ष की बात है कि महात्मा कुंद दंत को शास्त्र श्रवण से विज्ञान नंद घन परमात्मा में विश्राम प्राप्त हो चुका है। संपूर्ण विश्व ब्रह्म ही है। इस तत्व को यह हाथ पर रखे हुए आंवले की तरह देख रहे हैं। निश्चय ही ब्रह्म मात्र जिसका स्वरूप है, ऐसा ये विश्व इन्हें अजन्मा ब्रह्म ज्ञात होने लगा है। भ्रांति इनके लिए ब्रह्म रूप ही होगी है। वही ब्रह्म जो शांत, एक और निर्विकार है, जो जैसे जिसके द्वारा जहां जिस प्रकार का जितना जब और जिस हेतु से है, वैसे उसके द्वारा वहां उस प्रकार का उतना उस काल में और उसी हेतु से कल्याण में शांत, जन्म आदि रहित, मौन अमौन अजर सर्वव्यापी शून्य अशून्य आदि अंश से रहित एवं अक्षय ब्रह्म ही है। व्यवहार में ब्रह्म स्वयं दृश्य, स्वयं दृष्टा, स्वयं चेतन, स्वयं जड़, स्वयं सब कुछ और स्वयं कुछ भी नहीं है। वास्तव में सच्चिदानंद परमात्मा अपने आप में ही स्थित है। दृश्य जगत ही पर ब्रह्म है और पर ब्रह्म ही दृश्य जगत है। ना तो यह ना तो शांत है, ना अशांत, ना निराकार है, ना साकार ही है। जैसे जागने पर स्वप्न आदि निराकार भासित होते हैं, वैसे ही ब्रह्म साक्षात्कार हो जाने पर ये शीर भी निराकार ही प्रतीत होता है। चैतन्य मात्र ही इसका स्वरूप है। ये स्वप्न की भांति अनुभव में आने पर भी असत्य ही है। ये ब्रह्मवश दिखलाई देने वाले सृष्टि, स्थिति और प्रलय आदि भाव वास्तव में नहीं है। जैसे चित्र लिखित चित्र वधु चित्र से अतिरिक्त नहीं है, वैसे ही ये दृश्यमान जगत परमात्मा से भिन्न नहीं है। जैसे चित्रकार द्वारा बनाई जाने वाली चित्रगत सेना बुद्धिस्त चित्र से भिन्न नहीं है, वैसे ही सृष्टा की चित्ता दशा में मूर्त सृष्टि नाना रूपों में प्रतीत होती हुई भी उससे भिन्न न होने के कारण नाना तत्व से रहित है। रघुनंदन, जैसे समुद्र में जल राशि का स्फुरन होने पर भी उसमें भंवर उठते हैं, उसी प्रकार विशुद्ध चित्त आकाश का अपने सत्य संकल्प के अनुसार जो स्फुरन है उसी को जगत कहते हैं। परमात्म चैतन्य में समुद्र में जल राशि की भांति वस्ता चिदात्मक जगत भावों का जो अकस्मात भान होता है उसे मनीषी पुरुष संकल्प आदि नाम देते हैं।
काल से, अभ्यास योग से, विचार से, संभाव से, जाति के सात्विकता से और अंतःकरण के सात्विक एवं निर्मल होने से सम्यक ज्ञान संपन्न यथार्थदर्शी तत्वज्ञ पुरुष की बुद्धि द्वैत और अद्वैत से रहित चिन्ह मात्र स्वरूप हो जाती है। चिद आकाश रूप परमात्मा चिद आकाश में ही स्फुरित होने वाले अपने इस रूप को दृष्टा दृश्य रूप जगत को देखता हुआ सदा साक्षी रूप प्रकाशित होता है। वह उससे भिन्न नहीं है। एक चेतन सत्ता के उपजीवी होने से दृष्टा और दृश्य दोनों एक हैं, क्योंकि चिद आकाश सर्वव्यापी है। जैसे शून्यत्व और आकाश में कोई भेद नहीं है, उसी तरह जगत और ब्रह्म में भी भेद नहीं है। श्री राम, सृष्टि के आरंभ काल में परमात्मा के मन में अपने प्रकृति सहित विलीन हुए प्राणियों के पूर्वकृत कर्म वासना अनुसार जो कुछ नियम रूप से भान हुआ, वह जैसा था और जिस प्रकार के कार्य कारण भाव से स्थित था, वे आज भी उसी रूप में स्थित है तथा वही जगत कहलाता है। सर्वशक्तिमान परमात्मा को जिस जिसका जैसे संकल्प होता है वह वह उसी रूप में हो जाता है। सत्य संकल्प परमात्मा की संवितन भूति सार रूप है तथा उसे जिस वस्तु का भान हुआ वह अभान रूप कैसे हो सकता है। रघुनंदन, चेतन जीव की जो उत्पत्ति बताई गई है उसका अभिप्राय इतना ही है कि जीव ब्रह्म से भिन्न नहीं है। ये बात समझ में आ जाए, जीव की उत्पत्ति वास्तविक है, ये बताना अभिष्ट नहीं है। वस्ता चेतन स्वरूप जीव चिन्ह में पर ब्रह्म परमात्मा का अंश है, इसलिए कृत्रिम नहीं है। किंतु अज्ञान से चैत्य अर्थात दृश्य जगत की ओर उन्मुख हो जाने के कारण ही वह जीव शब्द से कहा जाता है। जीवन से अर्थात प्राण और कर्म इंद्रियों को धारण करने से तथा चेतन से अर्थात ज्ञान इंद्रियों की धारणा करने से वह जीव कहलाता है। मैं ब्रह्म हूँ, इसी यथार्थ आत्म स्वरूप को भूल करके जिनमें जीवात्मा जब ये देखने लगता है कि मैं ये मनुष्य आदि शरीर हूँ और ये पृथ्वी आदि मेरी आधार है, तब वह उसी में दृढ़ आस्था बांध लेता है। असत्य में सत्य बुद्धि करके ही जीव भान अवश्य बंध जाता है और अपने भीतर बारंबार भावना एवं नाना तत्व का अनुसरण करने लगता है। जो जिसमें अत्यंत आसक्त होगा वह उसे क्यों नहीं देखेगा। जगत की जो भ्रांति हो रही है वह असत्य ही है, तो भी भावना के कारण इस प्रकार प्रौढ़ता को प्राप्त होगी।
सबके कारण बहुत सनातन ब्रह्म से भिन्न दूसरा कोई जगत का कारण नहीं है। वह कारण भी कार्यता के बिना संभव नहीं है और निर्विकार कुटस्थ सच्चिदानंद घन अद्वितीय ब्रह्म में कायरता और कारणता आदि का होना कदापि संभव नहीं है। इसलिए इस जगत की प्रतीति अज्ञान के कारण ही हो रही है। सर्ग एक सौ छियासी से एक सौ नवासीवा समाप्त हुआ। एक सौ नब्बे सर्ग में श्री राम जी के विविध प्रश्न और श्री वशिष्ठ जी के द्वारा उनके उत्तर। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, रघुनंदन, ज्ञान की गेतापति अर्थात जो ज्ञान स्वरूप है उसे ज्ञेय जड़ दृश्य समय लेना ही बंधन है। रोज गेता जड़ दृश्य बुद्धि का सर्था निरा निवारण ही मोक्ष कहलाता है। श्री राम जी ने पूछा, ब्राह्मण, ज्ञान की गेता बुद्धि का निवारण कैसे होता है? उस गेता बुद्धि का सर्था निवारण हो जाने पर यहाँ बंधता बुद्धि कैसे निवृत्त होती है? श्री श्री जी ने कहा, शम दम आदि साधनों से युक्त सच्चिदानंद परमात्मा का सम्यक ज्ञान रूप पर बोध प्राप्त होने से भ्रांति बुद्धि दूर हो जाती है। उस भ्रांति बुद्धि के दूर हो जाने पर इस प्रकार गेता जड़ दृश्य बुद्धि की अत्यंत अभाव रूपा परम शांति में स्वरूप भूत निराकार मुक्ति प्राप्त होती है। श्री राम जी ने पूछा, ब्राह्मण, केवल्य बोध रूप सम्यक ज्ञान क्या कहलाता है, जिसकी पूर्ण रूप से प्राप्ति हो जाने पर यह जीव बंधन से छुटकारा पा जाता है? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, श्री राम, सबका अधिष्ठान भूत जो चिन्ह मात्र ज्ञान है, वह त्रिकाल में भी ज्ञेय रूप नहीं हो सकता। वे केवल अव्यय ज्ञान अवर्णीय है। इस प्रकार जो आंतरिक बोध है उसे सम्यक ज्ञान कहा गया है। श्री राम जी ने पूछा, ज्ञान स्वरूप चिन्मय परमात्मा के अंदर उससे भिन्न ज्ञेयता क्या है, यह बताइए। साथ ही इस बात पर भी प्रकाश डालिए कि ज्ञान शब्द की व्युत्पत्ति कैसे करनी चाहिए। अबोधनार्थक ज्ञा धातु से भाव में लियुट प्रत्यय होने पर ज्ञान शब्द बनता है या करण में प्रत्यय होने पर। तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, रघुनंदन, बोध मात्र ही ज्ञान है, अतः यहाँ भाव साधन मात्र ज्ञान हो, ज्ञान को ही ग्रहण किया गया है। अर्थात भाव में प्रत्यय करने से जो ज्ञान शब्द बनता है वही यहाँ अभिष्ट है। ज्ञान और ज्ञेय में कोई भेद नहीं है, जैसे पवन और स्पंदन में, वायु और उसकी गतिशीलता में भेद नहीं होता है।
श्री राम जी ने पूछा, यदि ऐसी बात है तो ये ज्ञेय, ज्ञान आदि का भ्रम जो खरगोश के सिंह की भांति मिथ्या ही है, तीनों कालों में व्यवहार के योग्य कैसे सिद्ध होता है? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, बाह्य पदार्थों के ब्रह्म से ही यहाँ ब्रह्म बुद्धि उत्पन्न हुई है, ऐसा जानना चाहिए। वास्तव में किसी भी बाह्य अथवा अभ्यांतरिक पदार्थ का अस्तित्व संभव नहीं है। इसलिए ज्ञान और ज्ञेय आदि का भेद ब्रह्म मिथ्या ही है। स्वप्न काल में अथवा भ्रांति ज्ञान में शस्त्रों असत्य पदार्थ व्यवहार में आते हैं, अतः वह ज्ञान और ज्ञेय आदि का ब्रह्म असत्य होने पर भी इसका अज्ञानियों के व्यवहार में आना असंभव नहीं है। श्री राम जी ने पूछा, मुनि, तुम, मैं आदि जो ये प्रत्यक्ष दृश्य पदार्थ हैं, जो भूत आदि रूप में अनुभव में आता है, वह है ही नहीं। ये कैसे समझा जाए, कृपया मुझे बताइए। तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, निष्पाप रघुनंदन, सृष्टि के आरंभ काल में विराट पुरुष ब्रह्मा आदि के रूप में कोई भी पदार्थ उत्पन्न ही नहीं हुआ, इसलिए किसी ज्ञेय अथवा दृश्य वस्तु के सत्ता संभव ही नहीं। श्री राम जी ने पूछा, मुनि, भूत भविष्य और वर्तमान काल में होने वाला जो ये जगत का दर्शन है, जिसका प्रतिदिन सबको अनुभव हो रहा है, इसके होते हुए आप ये कैसे कह रहे हैं कि ये जगत कभी उत्पन्न ही नहीं हुआ? इसलिए कभी किसी को इसका दर्शन भी नहीं हुआ। तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, श्री राम, स्वप्न के पदार्थ, मृग तृष्णा का जल तथा संकल्पित पदार्थ, ये सब ना तो कभी उत्पन्न हुए हैं और ना वास्तव में कभी देखे गए हैं, फिर भी ब्रह्मवश इनकी प्रतीति हो जाती है। इसी तरह मैं, तुम आदि रूप जो जगत है, ये ना कभी उत्पन्न हुआ और ना तत्व दृष्टि से देखने पर कभी उपलब्धि हुआ, इसलिए सर्वथा मिथ्या है, तथापि ब्रह्मवश इसकी प्रतीति होती है। श्री राम ने पूछा, भगवान, मैं, तुम, ये है इत्यादि रूप से पूर्णता अनुभव में आने वाला ये जगत सृष्टि के आदि में उत्पन्न ही नहीं हुआ, ये कैसे समझा जाए? तो श्री वशिष्ठ ने कहा, रघुनंदन, कारण से ही कार्य उत्पन्न होता है, अन्यथा नहीं। ये एक निश्चित सिद्धांत है। प्रलय काल में तीनों लोकों का जो पूर्णता लय हो गया, तब पुनः इसकी उत्पत्ति के लिए कोई कारण ही नहीं रह गया था। कारण ना होने से सृष्टि हुई ही नहीं, इसलिए जो कुछ दिखता है सब मिथ्या प्रतीति मात्र है।
श्री राम जी ने पूछा, मुनि, महाप्रलय हो जाने पर जो अजन्मा, अविनाशी पर ब्रह्म अवशिष्ट रह गया, वही नूतन सृष्टि की उत्पत्ति का कारण कैसे नहीं हो सकता? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, श्री राम, कारण में जो कार्य सत्य रूप से विद्यमान है, वही उससे प्रकट होता है, और जो उसमें है ही नहीं, वे कैसे प्रकट हो सकता है? क्या कभी घट से पट की उत्पत्ति होती है? कभी नहीं। श्री राम जी ने कहा, महाप्रलय आने पर जगत सूक्ष्म रूप से ब्रह्म में रहता है। वही सृष्टि की समय पुनः उससे प्रकट हो जाता है। श्री वशिष्ठ जी बोले, परम बुद्धिमान निष्पाप रघुनंदन, महाप्रलय के अंत तक उस ब्रह्म में जगत की सत्ता का किसने अनुभव किया है? तथा उसकी वह सत्ता वहाँ किस रूप में रहती है? तो श्री रामचंद्र जी ने कहा, ब्रह्म में जगत की सत्ता उस समय ज्ञान रूपा ही होती है और ज्ञानियों के अनुभव में ही आती है। अतः वह प्राकृत आकाश के समान शून्य रूप तो नहीं होती, इसलिए उस सत्ता को असत्य नहीं कहा जा सकता। श्री वशिष्ठ जी बोले, महाबाहो, यदि ऐसी बात है तो वह ज्ञान ही तीनों लोकों का स्वरूप है। किंतु जो विशुद्ध ज्ञान स्वरूप है, उसके जन्म और मरण कैसे हो सकते हैं? तो श्री राम जी ने पूछा, भगवान, यदि इस प्रकार सृष्टि उस ब्रह्म में स्थित नहीं है तो ये भ्रांति कहाँ से और कैसे आ गई, ये मुझे बताइए। तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, श्री राम, कार्य कारणता का अभाव होने से ही ब्रह्म में न सृष्टि है, न प्रलय। ये जो जगत भाषित होता है, वह जिसको और जिस रूप में भास रहा है, वह सब ज्ञाता ज्ञान और ज्ञेय रूपी त्रिपुटी केवल आत्मा ही है। श्री राम ने पूछा, ये बात तो असंगत सी लगती है, जो यंत्र का चालक चेतन है, वे जड़ यंत्र रूप कैसे हो सकता है? दृष्टा ईश्वर स्वयं ही दृश्य कैसे बन सकता है? काठ दाहक बन करके अग्नि को झिला दे, क्या ये कभी संभव है? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, रघुनंदन, दृष्टा दृश्य भाव को नहीं प्राप्त होता, क्योंकि दृश्य की सत्ता संभव ही नहीं है। केवल दृष्टा ही प्रकाशित होता है जो एकमात्र सच्चिदानंद घन स्वरूप एवं सर्वात्मा है। श्री राम जी ने पूछा, भगवान, तब सृष्टि के आदि में अनादि अनंत शुद्ध चिन्ह में ब्रह्म ही जगत का संकल्प करता है, इसी से इस जगत का भान होता है। यदि ऐसा ना होता तो चैत्य जगत का प्राकट्य कैसे हो सकता था?
तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, किसी भी चैत्य की उत्पत्ति संभव नहीं है, क्योंकि उसका कोई कारण ही नहीं है। चैत्य के अत्यंत अभाव के ही कारण चेतन की नित्य मुक्ता और अवर्णीयता सिद्ध होती है। श्री राम जी ने पूछा, यदि ऐसी बात है तो ये अहंता आदि चैत्य कैसे कहाँ से उत्पन्न हुए हैं? जगत का भान कैसे होता है? स्पंदन आदि का अनुभव कैसे क्यों होता है? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, श्री राम, मैं पहले ही बता चुका हूँ कि कारण की सत्ता न होने से आदि काल में ही किसी वस्तु की उत्पत्ति नहीं हुई थी। ऐसी दशा में चैत्य कहाँ से होगा? इसलिए सब कुछ शांत स्वरूप पर ब्रह्म ही है। सृष्टि के प्रतीत ही केवल ब्रह्म मात्र है। तो श्री राम जी ने पूछा, मुनि, जो वाणी की पहुँच से बाहर है, चैत्य और चलन आदि से रहित है, सदा सर्वप्रकाश एवं निर्मल है, उस नित्य मुक्त पर ब्रह्म में किसको किस निमित्त से तथा कैसा ब्रह्म हो सकता है? जब ब्रह्म के सिवा दूसरा कोई है ही नहीं और वह नित्य मुक्त ज्ञान स्वरूप है, तो उसमें किसको और कैसे भ्रम हो सकता है? फिर ये जगत नमक भ्रम क्या बला है, इसका उत्तर मुझे दीजिए। तो श्री वशिष्ठ ने कहा, श्री राम, सृष्टि रूप भ्रम का कोई कारण नहीं है, इसलिए ये निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि उसकी सत्ता त्रिकाल में भी नहीं है। तुम, मैं आदि सब कुछ एकमात्र शांत स्वरूप निर्विकार ब्रह्म में ही है। श्री राम जी ने पूछा, मुनि, फिर तो देश, काल, क्रिया, द्रव्य, भेद, संकल्प और चित्त सभी वस्तुओं की उत्पत्ति असंभव ही है, फिर इन सब की सत्ता कैसे उपस्थित होगी? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, रघुनंदन, देश, काल, क्रिया, द्रव्य, भेद, संकल्प और चित्त, इन सब की सत्ता ज्ञान मात्र ही है। अज्ञान से भिन्न इसकी सत्ता ना है और ना पहले कभी थी। तो श्री राम जी ने पूछा, ब्राह्मण, तत्व दृष्टि से के कारण के अभाव में द्वैत और एकत्व की संभावना ही नहीं रह जाती, फिर ना कोई बोध्य रह जाता है ना बोधक। बोध्य बोधक के अभाव में बोध का होना भी कैसे संभव होगा? जिसका बोध होता है वह कर्म कारक तो होना ही चाहिए। कर्म मानने पर द्वैत की आपत्ति होती है और कर्म ना मानने पर बोध किस वस्तु का हो, यह प्रश्न खड़ा हो जाता है। श्री वशिष्ठ जी ने कहा, रघुनंदन, अज्ञानी जीव ही बोध के द्वारा अपने अज्ञान विनाश रूप फल का आश्रय होकर के आत्म बोधता बोध कर्मता को प्राप्त होता है।
इसी से बोध शब्द भी बोध्यता, बोध रूप फल वाली सकर्मता को प्राप्त होता है। ये सब बातें अज्ञानियों को समझाने के लिए ही कहने योग्य हैं। हम जैसे जीवन मुक्तों के लिए नहीं। जीवन मुक्त पुरुष तो ज्ञाता, ज्ञान और ज्ञेय रूपी त्रिपटी से रहित हो, शुद्ध ज्ञान स्वरूप हो जाता है। उसके लिए बोध की सकर्मता का निरूपण अनावश्यक हो जाता है। श्री राम जी ने पूछा, ब्राह्मण, मैं जीवन मुक्त हूँ। ऐसा अनुभव होने से ये सिद्ध है कि बोध ही अहंता रूप परिणाम को प्राप्त होता है। यह बोध अहम भाव को प्राप्त हुआ तो यथार्थ बोध नहीं रह गया। इसे भिन्नता आ गई, अनंत जल से भी बढ़कर के निर्मल चिन्ह में परमात्म स्वरूप। आप जैसे जीवन मुक्त पुरुषों में ये बोध भिन्न अहंता कैसे संभव होती? श्री विशेष जी ने कहा, रघुनंदन, बोध स्वरूप जीवन मुक्त की स्वरूप भूता जो बोधता है, वही उसमें विशुद्ध अहंता कहलाती है। तत्वज्ञानी का मैं और तुम भी उसके स्वरूप भूत ज्ञान से भिन्न नहीं है। उसमें जो द्वैत रूप व्यवहार देखा जाता है, वह वायु और उसके स्पंदन की भांति अद्वैत रूप ही है। श्री राम जी ने पूछा, भगवान संसार की को स्वप्न की भांति मिथ्या समझ लेने मात्र से कौन सा अभिष्ट फल सिद्ध होता है? स्वप्न आदि में पदार्थों की सकारता कैसे शांत होती है? तो श्री विशेष जी ने कहा, रघुनंदन, अध्यात्म शास्त्र के पूर्वापर के विवेक पूर्वक विचार से ज्ञानोदय होने पर पदार्थों में साकारता या स्थूलता की भावना शांत हो जाती है। वे सब के सब चिन्ह में ब्रह्म रूपी हैं, ऐसा अटल निश्चय हो जाता है। इसी तरह स्वप्न के पदार्थों में भी जागने पर स्थूलता की भावना निवृत्त हो जाती है। श्री राम जी ने पूछा, जिसकी भावना स्थूलता को छोड़ करके अत्यंत सूक्ष्मता को प्राप्त होगी है, वह जगत को कैसे देखता है, उसका ये संसार ब्रह्म कैसे शांत होता है? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, वासना के क्षीण हो जाने पर पुरुष जगत को उजड़ा हुआ, असत के सदृश आकाश में दिखने वाले गंधर्व नगर के समान और वर्षा द्वारा मिटाए गए चित्र के तुल्य देखता है। श्री राम जी ने पूछा, मुने, वासना के क्षीण हो जाने पर जिसके लिए जगत की स्थिति स्वप्न के तुल्य हो जाती है, उस पुरुष की जागतिक पदार्थ के विषय में जब स्थूलता की भावना मिट जाती है, तब फिर क्या होता है? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, रघुनंदन, जिसकी दृष्टि में जगत केवल संकल्प रूप है।
उस पुरुष की वह अति सूक्ष्म वासना भी उत्तरोत्तर क्रम से विलीन हो जाती है। इस तरह सर्वथा वासना शून्य होकर के वह शीघ्र निर्वाण मोक्ष को प्राप्त हो जाता है। श्री राम जी ने पूछा, ब्राह्मण जो अनेक जन्मों से बद्ध मूल, अनेक शाखा पर शाखाओं से शोभित तथा जन्म मरण रूपी बंधन में डालने वाली है, वह घोर वासना किस उपाय से पूर्णता शांत हो जाती है? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, रघुनंदन, यथार्थ तत्व ज्ञान से जब ये ब्रह्म मात्र दृश्य चक्र स्थूल रूपता से रहित अनुभूत हो जाता है, तब क्रमशः उसकी वासना का क्षय होने लगता है। श्री राम जी ने पूछा, मुने, जब दृश्य चक्र स्थूलाकार से रहित अनुभूत हो जाता है, तब और क्या होता है? पूर्ण शांति कैसे होती है? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, श्री राम, स्थूलाकारता का भ्रम मिट जाने पर जब जगत की केवल चित्त मात्र रूपता अवगत हो जाती है और चित्त वृत्तियों के निरोध से जगत में गौरव बुद्धि नहीं रहती है, तब जगत के प्रति होने वाली आस्था शांत हो जाती है। श्री राम जी ने पूछा, भगवान, चित्त कैसा है? उसका विचार कैसे किया जाता है? और उसके स्वरूप का भली भांति विचार कर लेने पर क्या होता है, ये बताइए। तो शिव शिष्य ने कहा, रघुनंदन, चेतन का चेतनीय विषयों की ओर उन्मुख होना ही चित्त कहलाता है। इस समय जो चर्चा चल रही है, यही इसका विचार है। इससे इसकी वासना शांत हो जाती है। श्री राम जी ने पूछा, ब्राह्मण, चित्त के रहते हुए चेतन की अचेत्य परमात्मा की और उन्मुख होना कितनी देर के लिए संभव हो सकेगा? क्योंकि चित्त वृत्तियों का निरोध होने पर ही परमात्मा में अटल स्थिति हो पाती है। अतः ये बताइए कि निर्वाण पद प्राप्त करने वाली जो चित्त की अचितता है, उसका उदय कैसे हो सकता है? दूसरे शब्दों में चित्त के नाश का ही उपाय बताने की कृपा करें। तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, रघुनंदन, जब चित्त जगत की उत्पत्ति संभव ही नहीं है, तब चिति शक्ति जीवात्मा कैसे और कहां से उसका चिंतन या अनुभव करेगा? चित्त की सत्ता ना होने से चित्त की सत्ता भी चिरकाल से ही नहीं है, फिर किसी के नाश का उपाय बताया जाए। तो श्री राम जी ने पूछा, जिस चित्त का सबका अनुभव होता है उसका होना कैसे संभव नहीं है? जिसका अनुभव हो रहा है उसका इस तरह अलाप उसकी सत्ता को अस्वीकार कैसे किया जा रहा है? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, अज्ञानी की दृष्टि में जो जगत का स्वरूप है वह सत्य नहीं है, और ज्ञानी की दृष्टि में उसका जैसा स्वरूप है वह अद्वितीय ब्रह्म में होने के कारण वाणी का विषय नहीं है।
अतः यहाँ अज्ञानियों के ही जगत की सत्ता का निराकरण कैसे किया गया है? तो श्री राम जी ने पूछा, मुने, अज्ञानियों का त्रिलोक्य कैसे है और वह सत्य कैसे नहीं है तथा तत्वज्ञानी का जगत जैसा है वह वाणी का विषय कैसे हो सकता है? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, अज्ञानियों का जो जगत है वह आदि अंश से युक्त तथा द्वैत रूप है, परंतु तत्वज्ञानियों की दृष्टि में वह नहीं है। उसकी दृष्टि में जगत की सत्ता संभव ही नहीं है, क्योंकि आदिकाल से ही कभी उसकी उत्पत्ति नहीं हुई। श्री राम जी ने पूछा, मुने, जो आदिकाल से ही उत्पन्न नहीं हुआ उसकी सत्ता कभी संभव नहीं है। वह असद्रूप और आभास शून्य है। यदि जगत का भी यही स्वरूप है तो उसका अनुभव कैसे हो रहा है? तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, रघुनंदन, जागृत जगन जगत स्वप्न जगत के समान असत होता हुआ ही सत के तुल्य प्रतीत हो रहा है। इसकी कभी उत्पत्ति नहीं हुई, क्योंकि उत्पत्ति का कोई कारण नहीं है। ये स्वप्न के तुल्य प्रकट होकर के अर्थ क्रियाकारी भी होता है। श्री राम जी ने पूछा, भगवान, स्वप्न आदि में और संकल्प एवं मनोरथ आदि में जो दृश्य का अनुभव होता है वह जागृत व्यवहार के अनुभव से उत्पन्न जागृत रूप संस्कार से होता है, किंतु ये जागृत किस से अनुभव में आता है?
श्री वशिष्ठ ने कहा, श्री राम, यदि जागृत के संस्कार से ही सपन का भान होता है तो सपने में गिरा हुआ अपना घर कैसे प्रातःकाल जागने पर सुरक्षित रूप से उपलब्ध होता है? तो श्री राम जी बोले, भगवान, जागृत पदार्थ का स्वप्न में भान नहीं होता, किंतु अन्य पदार्थ ही स्वप्न में भासित होते हैं। यह अन्य पदार्थ ब्रह्म ही है। ये बात मेरी समझ में आ गई। अब इतना ही पूछना शेष है कि वह अन्य पदार्थ रूप ब्रह्म अपूर्व जगत के रूप में कैसे भासित होता है? तो श्री वशिष्ठ ने कहा, रघुनंदन, सब कुछ अपूर्व सा ही भासित होता है, ऐसा नियम नहीं है। कोई पदार्थ जिसका पहले अनुभव नहीं हुआ है चित्त में अपूर्व प्रतीत होता है, और कोई जिसका पहले अनुभव हो चुका है अपूर्व नहीं होता है। वह अनुभव सृष्टि के आदि अंत और मध्य में किए हुए अभ्यास के अनुसार ही भासित होता है। श्री राम जी ने पूछा, ब्राह्मण, इस तरह आपके उपदेश से ये बात तो समझ में आ गई कि जागृत जगत भी स्वप्न के समान ही है, किंतु ये स्वप्न तुल्य प्रतीत होने वाला जगद्रूपी यक्ष भी क्रूर ग्रह के भांति कष्ट देता है। अतः किस प्रकार इस रोग की चिकित्सा की जाए? तो श्री वशिष्ठ ने कहा, रघुनंदन, ये जो संसार रूपी स्वप्न है, इसका क्या कारण हो सकता है? कार्य से कारण भिन्न नहीं है, ये बात सर्वत्र देखी गई है। इस प्रकार इस विषय में विचार करो। तो श्री राम जी बोले, स्वप्न की उपलब्धि का कारण है चित्त, इसलिए स्वप्न जगत चित्त रूपी है। इस भी प्रकार इस आपके विचार से ये जागृत जगत भी जो आदि अंत से रहित और असार है, चित्त रूपी है। इस निश्चय से जिद्रूपी रोग की चिकित्सा सदा सिद्ध है। श्री वशिष्ठ जी ने कहा, महामते मैं कह चुका हूँ कि चेतन का चित्त की और उन्मुख होना ही चित्त है। इस दृष्टि से चित्त महान चैतन्य घन ही है, वही जगत के आकार में स्थित है। अतः सिद्ध हुआ कि स्वप्न जग, जागृत आदि कुछ भी चिन्ह में ब्रह्मा से भिन्न नहीं है, ब्रह्म से भिन्न नहीं है, क्योंकि आदि काल से ही ये जगत कभी उत्पन्न ही नहीं हुआ है। इसलिए ये सारा दृश्यमान प्रपंच अजर अमर शांत अजन्मा एवं अखंड सच्चिदानंद घन ब्रह्म ही है। श्री रामचंद्र जी बोले, भगवान आपके सदुपदेश से मैं ये मानता हूँ कि जीवात्मा को भ्रांति के कारण दृष्टापन और भोक्तापन के साथ सृष्टि के जन्म नाश आदि सारे ब्रह्म परम पद स्वरूप पर ब्रह्म में प्रतीत हो रहे हैं। तो श्री वशिष्ठ जी ने कहा, राघवेंद्र, जो रस से भी रस तत्व के ज्ञाता हैं, सार से भी सार वस्तु को मत करके निकालने और जानने में समर्थ हैं, ऐसे विद्वानों की विचार व्यापार से युक्त जो कोई नवीन दृष्टि है वह पहली है, तथा समस्त विचारों और शास्त्र के श्रवण मनन निध्यासन के परिपाक से परिनिष्ठित जो परम तत्व रूप अर्थ है उसका अपरोक्ष अनुभव कराने वाली जो तत्व ज्ञानी जीवन मुक्त महागाओं की दृष्टि है वह दूसरी है। उन्हीं दो दृष्टियों का अवलंबन करके मैंने संपूर्ण विश्व के स्वरूप रूप तब तक के लिए इस प्रकार विचार किया और विचार करना आवश्यक समझा है, जब तक कि यह बोध ना हो जाए कि जितनी भी दृष्टियां और दृष्टा के दृष्टापन हैं वे सब त्रिकाल में भी नहीं है। सारा जगत सत्य है, शून्य है, उसकी प्रतीति ब्रह्म मात्र है। वस्तुतः तो ना कोई शून्यता है और ना ब्रह्म ही है। नित्य निरंतर सर्वत्र एकमात्र अपरोक्ष परम आनंद पर ब्रह्म ही विराजमान है। सर्ग एक सौ नब्बेवां समाप्त हुआ।